हेलो फ्रेंड्स, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं रिलेशंस एंड functions. ओके, और ये चैप्टर का आज का लेक्चर है वो हमारा इलेवनवा लेक्चर है। Okay, today is our eleventh lecture of relations and function. बाकी के सारे आपको आप जो लेक्चर्स है प्रीवियस वन टू टेन आपको रिलेशंस एंड functions नाम के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो जब रिवाइज़ करने की ज़रूरत हो तो वहाँ पे जाके आप रिवाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो चलो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। So today's our topic is one one and many one functions. Okay, आज हम बेटा डिफरेंट टाइप्स ऑफ functions में पढ़ेंगे, मतलब अलग अलग टाइप्स के फंक्शन होते हैं, उसमें से आज हम कौन सा functions, कौन से टाइप के फंक्शन पढ़ने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, और वो है one one functions and many one functions. कौन से फंक्शन को हम वन वन फंक्शन बोलते हैं और कौन से फंक्शन को हम मेनी वन फंक्शन बोलते हैं वो देखते हैं। ठीक है, तो इससे पहले आपको एक एग्जांपल से समझाऊं, फिर आपको डेफिनेशन समझाऊं तो इजी रहेगा। चलो एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज बेटा कोई फंक्शन एफ है, एन टू एन डिफाइन है और एफ ऑफ एक्स है बेटा is equal to x plus two. Okay, तो एफ ऑफ एक्स में बेटा पेयर कैसे मिलेगी? तो पेयर मतलब क्या, एक्स की वैल्यू डोमेन में से ले गए हम और वो फंक्शन में ही इवेल्युएट करेगा और इसकी इमेज फाइंड आउट करेंगे। So F is equal to क्या होगा, अगर मैं रोस्टर फॉर्म में सेट लिखूँ तो, तो अगर मैं वन लूँ तो वन प्लस वन लूँ तो आंसर आएगा थ्री, तो वन कॉमा थ्री एक पेयर हो गई। अगर टू लूँ तो two comma two plus two क्या होगा, फोर होगी। फर्स्ट एलिमेंट क्या होता है बेटा, एक्स होता है ना, हमेशा याद रखो बेटा पेयर में क्या होता है, x comma f of x होता है। तो फर्स्ट पेयर होती है वो बेटा डोमेन में से जो वेरिएबल की होती है वो वैल्यूज होती है, और सेकंड क्या होता है बेटा एलिमेंट, वो बेटा फंक्शन में आप वैल्यू रखेंगे एक्स की, जो आंसर आएगा वो होती है, मतलब ये इमेज होती है। ओके, चलो हम्म, हम थ्री रखेंगे तो एक्स की वैल्यू थ्री रखेंगे तो एफ ऑफ एक्स क्या आएगा, three plus two five, four रखूँगा तो बेटा सिक्स आएगा और फाइव रखेंगे तो सेवन आएगा। ऐसे बेटा चलता ही जाएगा ना, क्योंकि डोमेन तो बेटा नेचुरल नंबर और नेचुरल नंबर इनफाइनाइट तक होता है। तो बताने का ये है यहाँ पे, मतलब ये फंक्शन मैंने इसलिए लिया ऐसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा कि जितने भी डोमेन में एलिमेंट है, मतलब जितने भी डोमेन के जो एलिमेंट है वो सब एलिमेंट के पास आप देख सकते हो कि जो इमेज है, इमेज, ये इमेज होती है ना, इमेज, ये इमेज क्या है बेटा, डिस्टिंक्ट।
ओके, डिस्टिंक्ट है मतलब सबके पास जो इमेज है बेटा वो अलग अलग है। ओके, वन के पास थ्री इमेज है तो बेटा कोई ऐसा दूसरा आपको एलिमेंट नहीं मिलेगा जिसके पास क्या इमेज हो, थ्री हो। ओके, जैसे टू के पास क्या इमेज है बेटा, टू की इमेज फोर है, तो ऐसा बेटा आपको डोमेन में कोई दूसरा एलिमेंट नहीं मिलेगा जिसकी इमेज क्या हो, फोर हो। तो बेटा ऐसे फंक्शन को हम वन वन फंक्शन बोलते हैं। वन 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 मतलब बेटा डोमेन में भी एक वैल्यू है और उसकी इमेज भी क्या है बेटा, वन है। ओके, सो बेटा वन वन फंक्शन मतलब आपको सिंपल वे में बताऊँ तो डोमेन में जितने भी एलिमेंट हो वो सारे एलिमेंट के पास डिस्टिंक्ट इमेज हो, उसके वो एलिमेंट के अलावा वो इमेज दूसरे एलिमेंट के पास ना हो, तो ऐसे फंक्शन को हम क्या बोलेंगे, वन वन फंक्शन बोलेंगे। और शॉर्टकट में अगर आपको याद रखना हो तो जितने भी फंक्शन हो बेटा उसमें वेरिएबल के ऊपर अगर ओड पावर हो, कैसे पावर हो बेटा, ओड पावर मतलब वन थ्री फाइव, ये ऐसे पावर होते हैं ना बेटा, ऐसे पावर वाले फंक्शंस बेटा 99.9% कैसे होते हैं, वन वन फंक्शन होते हैं। ठीक है बेटा, सो अभी हम डेफिनेशन पढ़े वन वन फंक्शन की, तो डेफिनेशन क्या होगी वन वन फंक्शन की, तो डेफिनेशन ये होगी कि if each element in the domain of a function has a distinct image in the codomain. Obvious है बेटा, range are always subset of codomain. Then the function is said to be one one. तो बेटा कि डोमेन में जितने भी एलिमेंट हो, each and every element have distinct image. कैसी इमेज हो बेटा, डिस्टिंक्ट इमेज हो। ठीक है, वो इमेज के वो, वो जो एलिमेंट हो उसकी इमेज हो, उसके अलावा दूसरे एलिमेंट की वो इमेज होनी नहीं चाहिए। ठीक है, तो ऐसे फंक्शन को हम क्या बोलेंगे, वन वन फंक्शन बोलेंगे। और बेटा वन वन फंक्शन को हम बेटा इंजेक्टिव फंक्शन भी बोलते हैं। दो नाम है, या तो आप वन वन फंक्शन बोलो या बेटा क्या बोलो, इंजेक्टिव फंक्शन बोलो। ठीक है बेटा, तो I hope आपको वन वन फंक्शन क्या है समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी हम देखेंगे बेटा Many one function. तो ये भी आपको बेटा अगर एग्जांपल से समझाऊँ तो इजीली समझ में आ जाएगा। तो बेटा सपोज़ कोई फंक्शन एफ है वो are to are define है, क्या है बेटा, are to are define है, और एफ ऑफ एक्स है बेटा सपोज मैं ले रहा हूँ एक्स स्क्वायर प्लस टू ले रहा हूँ, क्या ले रहा हूँ, प्लस टू। तो अगर मैं बेटा, अगर हम, अ, जो एफ है एफ, ठीक है, वो अगर डोमेन के अलग अलग एलिमेंट के पास एफ फाइंड आउट करो तो चलो मैं देखो अगर मैं एक्स इज इक्वल टू बेटा माइनस वन लूँ तो एफ ऑफ माइनस वन क्या मिलेगा, तो माइनस वन का square one, one plus two बेटा थ्री। और अगर मैं x is equal to one लूँ तो एफ ऑफ वन क्या मिलेगा बेटा, वन प्लस टू थ्री। फिर से एक एग्जाम्पल लूँ, एक्स इज इक्वल टू अगर मैं माइनस टू ले रहा हूँ तो एफ ऑफ माइनस टू क्या होगा बेटा, minus two square four, four plus two six. और एफ ऑफ अगर एक्स इज इक्वल टू मैं टू लूँ तो एफ ऑफ टू क्या होगा बेटा, तो two square four, four plus two six. तो इसका मतलब ऐसा हो गया बेटा जो फंक्शन है अगर मैं इसको पेयर में लिखना चाहूँ रोस्टर फॉर्म में तो आप देख सकते हो क्या आंसर आ रहा है, minus one comma three, one comma three, ऐसे माइनस टू कॉमा सिक्स, फिर टू कॉमा सिक्स, ऐसे तो बेटा इनफाइनाइट तक आएगा ना, क्योंकि डोमेन में तो बेटा रियल नंबर है इनफाइनाइट तक। तो मैंने आप देखो बेटा सिर्फ ऐसी ही पेयर लिखी है जिसमें बेटा आप देख सकते हो कि माइनस वन की इमेज क्या है, थ्री है, और वन की इमेज भी क्या है, थ्री है। यहाँ पे देखो माइनस टू की इमेज क्या है, सिक्स है, टू की इमेज क्या है, सिक्स है। तो इसका मतलब ऐसा हो गया कि दो अलग-अलग एलिमेंट के पास इमेज कैसी है बेटा, सेम है। यहाँ पे भी देखो दो अलग-अलग एलिमेंट के पास दोनों की इमेज कैसी है, लेकिन सेम है। तो ऐसे फंक्शन को हम क्या बोलेंगे बेटा, Many One Function. नाम से ही पता चल रहा है मेनी मतलब एलिमेंट है बहुत सारे, वन मतलब उसकी इमेज कैसी है, सेम है। यहाँ पे देख सकते हो ना माइनस वन वन इमेज कैसी है, मेनी, मेनी सॉरी एलिमेंट कैसे है, मेनी, लेकिन उसकी इमेज कैसी है, वन, सेम है। तो ऐसे फंक्शन को हम क्या बोलेंगे, Many One Function बोलेंगे। कि जो फंक्शन में, जो डोमेन में जो एलिमेंट है वहाँ पे दो अलग-अलग एलिमेंट के लिए उसकी इमेज कैसी आ रही हो, सेम आ रही हो, तो ऐसे फंक्शन को हम मेनी फंक्शन बोल सकते हैं। अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होगी बेटा इसकी, तो डेफिनेशन हम देख लें कि if there are at least two elements in the domain whose images are same, then the function is known as many one function. Okay बेटा, कि डोमेन में बेटा जो एलिमेंट है उसमें एटलीस्ट मिनिमम टू एलिमेंट्स की इमेज कैसी हो बेटा, सेम हो। Okay, at least two elements in the domain whose images are same, then the function is known as many one function. Okay बेटा, तो बेटा याद रखो जितने भी इवन पावर वाले फंक्शन होते हैं वो सारे क्या होते हैं, मेनी वन होते हैं। लेकिन कंडीशन है बेटा वो फंक्शन है are to are होने चाहिए। मतलब ये कोडोमेन तो कोई भी हो चलेगा, लेकिन जो डोमेन हो बेटा, डोमेन वो तो हमेशा क्या होना चाहिए, रियल नंबर ही होना चाहिए। क्योंकि बेटा एलिमेंट तो डोमेन में से ही लेने होते हैं ना, तो नेगेटिव पॉजिटिव स्क्वायर मतलब क्या बेटा, इवन पावर मतलब स्क्वायर फोर्थ, तो बेटा माइनस और प्लस का नंबर क्या होते हैं, माइनस और प्लस का जो स्क्वायर होते हैं, जितने भी इवन पावर होते हैं वो सेम होते हैं। तो बेटा डोमेन में माइनस और प्लस वाले एलिमेंट होने चाहिए। अगर बेटा एन टू एन हो, एन टू एन या डोमेन बेटा नेचुरल नंबर हो बेटा, तो इवन पावर वाले जो हो गए बेटा फंक्शन वो भी क्या हो जाएंगे, वन वन हो जाएंगे। ठीक है, ये आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, वैसे तो बाय डेफिनेशन ही आपको याद रखना है, लेकिन आप डायरेक्ट ऐसे भी बता सकते हो कि इवन पावर वाले होते हैं लेकिन are to are होने चाहिए, डोमेन तो एटलीस्ट are होना चाहिए, तो वो बेटा वो मेनी वन हो जाते हैं। लेकिन अगर बेटा इवन पावर वाले फंक्शन का डोमेन नेचुरल नंबर हो तो वो वन वन होते हैं, क्योंकि बेटा यहाँ पे बेटा अलग अलग एलिमेंट के पास इमेजेस है वो अलग अलग होती है, इसलिए। ठीक है बेटा, तो I hope आपको one one and many one functions पता चला होगा। ठीक है, अभी हम बेटा क्या पढ़ने वाले हैं कि अभी हम कोई फंक्शन हमको देंगे और अभी हमको चेक करना है कि ये वन वन है या नहीं, मेनी वन है या नहीं, तो हम कैसे चेक करेंगे वो देखते हैं। ठीक है बेटा, तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो चलो एक एग्जांपल लेते हैं। Check the nature of function. उसमें अपना फर्स्ट फंक्शन है बेटा, फंक्शन एफ है वो are to are है और एफ ऑफ एक्स है बेटा, सपोज मैं ले रहा हूँ एक्स प्लस थ्री। ओके, और मुझे चेक करना है कि ये क्या है, फंक्शन का नेचर। नेचर मतलब क्या, वन वन है या नहीं, या Many One है या नहीं, ये दोनों में से क्या है वो हमें चेक करना है, ठीक है। तो ऐसे तो आप देखो मुझे ओरली आपको बताया है कि पावर ओड है और डोमेन रियल नंबर है, तो ऑब्वियस अगर पावर ओड हो तो मैंने आपको बोल दिया डायरेक्ट वो क्या होगा, वन वन होगा। लेकिन अगर बाय मेथड हमें चेक करना हो तो कैसे चेक करेंगे वो देखते हैं। तो हमें क्या करना है बेटा कि let x one comma x two belongs to R, okay, दो मुझे four, sorry let four x one comma x two belongs to R, let f of x one is equal to f of x two. Domain में से बेटा मुझे दो वैल्यू लेनी है, ओके, और मुझे क्या करना है कि वो सपोज कर लेना है, ये एक्सेप्ट करना है कि f of x one is equal to f of x two, ये एक्सेप्ट कर लेना है। और ये एक्सेप्ट करके अगर आगे जाके मुझे x one is equal to x two मिल जाए तो हम बोल सकते हैं कि ये जो, अ, अपना फंक्शन है वो क्या है, वन वन। ओके, फिर से बेटा f of x one is equal to f of x two ये एक्सेप्ट करना है, ये मतलब ले लेना है। और फिर यहाँ से क्या करेंगे तो f of x one is equal to क्या बेटा, तो एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह एक्स वन रिप्लेस करूँगा तो ये हो गया x one plus three is equal to f of x two मतलब एक्स टू प्लस थ्री, तो थ्री थ्री कैंसिल हो गया, तो x one is equal to क्या होगा, एक्स टू होगा। तो आप देख सकते हो कि f of x one is equal to f of x two implies x one is equal to x two. तो अगर बेटा ये कंडीशन फॉलो हो रही हो तो हम बोल सकते हैं कि hence f is one one function. ऐसे तो बेटा ये बोर्ड में ही मेथड काम आती है, ऐसे तो हम JEE में कभी ये मेथड तो बहुत मतलब अगर कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन हो तो चेक करने के लिए ये मेथड देखेंगे, लेकिन अगर ओरली हो रहा हो तो ओरली कर लेंगे, ठीक है बेटा। तो कैसे चेक करना है, f of x one is equal to f of x two, मतलब एक्स वन और एक्स टू क्या होता है, बिलोंग्स टू डोमेन, और f of x one is equal to f of x two accept करके x one is equal to x two आ रहा है या नहीं चेक करें, अगर आ रहा है तो वन वन है और नहीं आ रहा है तो मैनी वन है, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। So our next example is f है बेटा N to R, okay, domain है नेचुरल नंबर और कोडोमेन तो हमने रियल नंबर ले लिया है, और एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है हमें x cube plus x plus one, okay, और हमें ये फंक्शन का बेटा क्या चेक करना है, नेचर चेक करना है, मतलब ये वन वन है या नहीं, मैनी वन है या नहीं, दोनों में से क्या है वो हमें चेक करना है, ठीक है। ओके चलो तो हम क्या करेंगे बेटा कि ले for x one comma x two belongs to natural number में f of x one is equal to f of x two, ये हम एक्सेप्ट करेंगे। ओके, और फिर यहाँ से देखेंगे कि क्या आ रहा है। तो f of x one is equal to f of x two, तो एफ ऑफ एक्स वन मतलब क्या हुआ बेटा, x one cube plus x one plus one is equal to f of x two, मतलब एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह एक्स टू रिप्लेस करना है, तो x two cube plus x two plus one, तो plus one plus one cancelled out, तो ये हो गया बेटा एक्स वन क्यूब, और ये एक्स टू क्यूब को अगर इस तरफ लाऊँ तो माइनस एक्स टू क्यूब, इसको ब्रैकेट रख देते हैं, प्लस एक्स वन, और जो एक्स टू को अगर मैं लेफ्ट साइड लाऊँ तो माइनस एक्स टू, इसमें इसको भी ब्रैकेट कर देते हैं, इज इक्वल टू ज़ीरो। तो अगर यहाँ पे मैं बेटा क्यूबिक की फॉर्मूला अप्लाई करूँ तो ये क्या हो गया, x one minus x two into x one square plus x one x two plus x two square. Okay, a cube minus b cube, a minus b into a square plus a b plus b square plus ये हो गया x one minus x two is equal to zero. तो यहाँ से बेटा अगर मैं x one minus x two common निकाल लूँ तो x one minus x two bracket में क्या बचेगा, x one square plus x one x two plus x two square plus यहाँ पे कुछ नहीं है तो one is equal to zero. Okay, तो यहाँ पे देखो बेटा दो ब्रैकेट का मल्टीप्लिकेशन क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। तो इसका मतलब ऐसा हो गया कि आइधर या तो x one minus x two is equal to zero और ये जो x one square plus x one x two plus x two square plus one is equal to zero. लेकिन आपको पता है कि एक्स वन और एक्स टू बिलोंग्स टू क्या है, नेचुरल नंबर है, मतलब सारे पॉजिटिव नंबर। तो बेटा पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर भी क्या होता है, पॉजिटिव, पॉजिटिव नंबर का मल्टीप्लिकेशन भी क्या होता है, पॉजिटिव, और पॉजिटिव का स्क्वायर क्या होता है, पॉजिटिव। तो बेटा मिनिमम पॉजिटिव नंबर ज़ीरो होता है। तो अगर बेटा ये सारे ज़ीरो कंसीडर कर लूँ तो भी zero plus zero plus zero plus one क्या होगा, वन होगा। तो इसका मतलब ऐसा होगा कि ये कभी भी ज़ीरो नहीं होगा, does not equal to zero. तो हेंस ये तो बेटा नॉट पॉसिबल हो गया। ओके, मतलब x one square plus x one x two plus x two square plus one is equal to zero तो पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब ऐसा हो गया कि ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन ज़ीरो है, उसमें से ये तो हमें पता चल गया कि ये does not equal to zero, hence x one minus x two is equal to zero, hence x one is equal to x two. So बेटा मैंने f of x one is equal to f of x two suppose किया था और implies x one is equal to x two आ गया, hence f is one one function. Okay बेटा, तो आई होप आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
सो ओवर नेक्स्ट क्वेश्चन, और आज का अगर लास्ट बोलो तो लास्ट क्वेश्चन, फंक्शन एफ है बेटा एन टू आर और एफ ऑफ एक्स है x square plus four x plus seven upon x square plus x plus one, और मुझे नेचर चेक करना है, मतलब वन वन है या नहीं, और Many One है या नहीं। ओके, दोनों में से क्या है वो हमें चेक करना है, ठीक है। तो चलो चेक करते हैं। तो for x one comma x two belongs to natural number मैं बेटा f of x one is equal to f of x two accept कर रहा हूँ। तो ये क्या हो गया बेटा, x one square plus four x one plus seven upon x one square plus x one plus one is equal to x two square plus four x two plus seven upon x two square plus x two plus one. Okay, तो बेटा अगर थोड़ा मैं इसको डायरेक्टली इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा तो, तो बेटा आप देख सकते हो बहुत थोड़ा टिपिकल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, थोड़ा यहाँ से और सिंप्लीफाई कर दूँ। कैसे बेटा, तो ऊपर नीचे दोनों स्क्वायर है ना, तो मैं ऊपर है ना बेटा जो नीचे है उसको कॉपी मार दूँ, जिससे फिर डिनोमिनेटर हम सेपरेट कर देंगे। मतलब ऊपर x one square plus x one plus one ऐसे मैं रख दूँ। अभी बैलेंस करूँ बेटा, ऊपर तो एक्स वन स्क्वायर तो था ही, यहाँ पे एक्स वन और ऊपर था फोर एक्स वन, तो plus three x one plus यहाँ पे वन यूज़ किया, यहाँ पे टोटल सेवन था तो सिक्स होना चाहिए। ओके, और डिनोमिनेटर में x one square plus x one plus one. Okay बेटा आप डायरेक्टली ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सिंप्लीफाई ये थोड़ा टिपिकल हो जाएगा, ओके, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। यहाँ पे भी जो डिनोमिनेटर है वो बेटा यहाँ पे मैं ऊपर कॉपी कर दूँ और फिर हम बैलेंस करते हैं, तो एक्स टू स्क्वायर तो था ये फोर एक्स टू, यहाँ पे एक्स टू यूज़ किया तो थ्री एक्स टू, और यहाँ पे सेवन, यहाँ पे वन यूज़ किया तो six upon x two square plus x two plus one. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर डिनोमिनेटर अभी सेपरेट कर दूँ बेटा तो ये हो गया वन प्लस, अगर यहाँ से थ्री कॉमन निकाल दूँ तो ये क्या हो गया बेटा x one plus two upon x one square plus x one plus one, और यहाँ पे अगर डिनोमिनेटर को सेपरेट कर दूँ तो ये अपॉन ये क्या हो गया वन हो गया, प्लस यहाँ से भी अगर थ्री कॉमन निकाल दूँ तो ये क्या हो गया x two plus two whole upon x two square plus x two plus one, तो ये वन वन क्या हो गए कैंसिल हो गए, फिर ये थ्री थ्री भी क्या हो गए कैंसिल हो गए, तो यहाँ पे जो बचा क्या बचा x one plus two upon x one square plus x one plus one, ये बेटा हो गया x two plus two upon x two square plus x two plus one. Okay बेटा, और अगर मैं यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो गया x one x two square plus x one x two plus x one, मतलब एक्स वन के साथ पूरा मल्टीप्लाई किया। अब टू के साथ करूँ तो two x two square plus two x two plus two one ज़ा टू is equal to, अभी इसको यहाँ पे एक्स टू के साथ पूरा मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो गया x one square x two plus x one x two plus x two plus two के साथ अगर मल्टीप्लाई करूँ तो two x one square plus two x one plus two one ज़ा टू। ओके, तो यहाँ पे देखो plus two plus two cancel हो गए। फिर क्या कैंसिल हो रहा है, x one x two cancel हो रहा है। फिर अभी क्या कैंसिल हो रहा है, तो अगर अभी हम बात करें तो अभी कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, हम सबको इस तरफ लाएंगे। तो ये x one x two square और x one square x two, अगर मैं इसको बाजू बाजू में रखूँ, देखो ऐसे x one x two square minus x one square x two, इसको एक ब्रैकेट बना देते हैं। फिर बेटा यहाँ पे मैं क्या करूँगा, प्लस एक्स वन तो था ही, ओके, अगर टू एक्स वन इस तरफ आएगा तो ये हो गया x one minus two x one, तो ये हो गया माइनस एक्स वन, ओके। फिर ये टू एक्स टू स्क्वायर, देखो ये एक्स टू एक्स वन तो चला गया ना, अभी टू एक्स टू स्क्वायर और ये टू एक्स वन स्क्वायर को इस तरफ लाओ और उसमें से टू कॉमन निकाल दो तो क्या बचेगा, x two square minus x one square, okay. चलो ये भी हो गया। और अभी two x two minus x two, तो ये हो गया plus x two is equal to, यहाँ पे भी कुछ नहीं बचा तो ज़ीरो। तो अगर बेटा यहाँ से बेटा देखो x one x two common निकल रहा है तो यहाँ पे क्या बचेगा, x two minus x one, और फिर ये भी x two minus x one को एक ब्रैकेट बना दूँ, x two minus x one, और ये प्लस टू, ये x two square minus x one square, इस टू इसको x two minus x one into x two plus x one लिख सकता हूँ। तो अभी देखो सारे टर्म में से x two minus x one common निकल रहा है, तो x two minus x one common निकाल लो तो दूसरे ब्रैकेट में क्या बचेगा, x one x two plus one plus two x two plus two x one is equal to zero. तो सेम थिंग बेटा, ये दो ब्रैकेट का मल्टीप्लिकेशन क्या आया, ज़ीरो आया, तो आइधर this bracket zero और this bracket zero, लेकिन हमें पता है कि एक्स वन और एक्स टू दोनों बेटा नेचुरल नंबर है, तो इसका मतलब ऐसा हो गया कि ये भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, और मिनिमम पॉजिटिव नंबर ज़ीरो होता है और नेचुरल नंबर में ज़ीरो तो हम कभी ले नहीं सकते। तो ये वाला जो ब्रैकेट है सारे प्लस में होते हैं, तो सारे नेचुरल नंबर के पॉजिटिव प्लस क्या होते हैं, नेचुरल नंबर होते हैं, तो ये जो ब्रैकेट है बेटा वो कभी भी ज़ीरो होगा नहीं। हेंस जो x two minus x one वाला ब्रैकेट है वो ज़ीरो होगा। सो ये हो गया बेटा x two is equal to x one. तो बेटा f of x one is equal to f of x two हमने सपोज किया था और x one is equal to x two आ गया, hence f is one one function बेटा। तो आई होप आपको आज का सेशन समझ में आया, आया है, ठीक है। आज के सेशन में बेटा हमने वन वन फंक्शन क्या होता है और Many One Function क्या होता है उस पर डिस्कस की और उसके बेस पे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं वो भी आपको बताया, ठीक है। तो आज का लेक्चर बेटा यहाँ पे ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट कंटेंट देखेंगे। Thank you.